पाठ एक। भाषा, लिपि और व्याकरण। लैंग्वेज स्क्रिप्ट एंड ग्रामर भाषा। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। वह अपने मन में उठने वाले भावों व विचारों के बारे में दूसरों को बताना चाहता है और दूसरों के भावों व विचारों के बारे में जानना चाहता है। भावों व विचारों के इस आदान प्रदान के लिए ही भाषा का विकास हुआ। हम अपने विचारों और भावों को अनेक साधनों द्वारा प्रकट करते हैं। नीचे के चित्रों को ध्यान से देखिए। गार्ड हरी झंडी दिखाकर रेलगाड़ी को चलाने का संकेत कर रहा है। नन्ही श्वेता संकेत द्वारा माँ से खिलौने मांग रही है। दिए गए चित्रों में संकेत की भाषा का प्रयोग हुआ है। इसे सांकेतिक भाषा भी कहते हैं। संकेतों द्वारा बात को समझने समझाने में असुविधा होती है, इसीलिए भाषा का यह रूप मान्य नहीं है। तो भाषा का मान्य रूप क्या है? आइए जानते हैं। सुनील और प्रिया अपने विद्यालय के वार्षिकोत्सव के विषय में बात कर रहे हैं। सुनील, इस वर्ष अच्छे छात्र का पुरस्कार मुझे ही प्राप्त होगा। प्रिया, हाँ, मिलना तो तुम्हें ही चाहिए। सुनील, वार्षिकोत्सव में एक गीत प्रस्तुत करूँगा। तुम क्या करोगी? प्रिया, मैं सामूहिक नृत्य में भाग ले रही हूँ। आपने देखा, सुनील और प्रिया ने अपने मन की बात एक दूसरे से कहकर बताई। मंथन एक पुस्तक पढ़ रहा था, जिसमें लिखा था, भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ सभी धर्म संप्रदायों के लोग आपस में मिलजुल कर रहते हैं। विभिन्न संस्कृतियों का ऐसा अनूठा समन्वय और कहीं देखने को नहीं मिलता। भारत एक विशाल देश है। जनसंख्या की दृष्टि से चीन के बाद भारत का दूसरा स्थान है। पिछले पृष्ठ पर आपने देखा कि पुस्तक के लेखक या लेखिका ने लिखकर अपनी बात बताई और मंथन ने पढ़कर उसके विषय में जाना।
यह सब कुछ भाषा के द्वारा ही संभव हुआ। इस प्रकार आपने देखा कि अपने मन के भावों का आदान-प्रदान एक दूसरे से कहकर, सुनकर, लिखकर तथा पढ़कर किया जा सकता है। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने मन के भावों को बोलकर या लिखकर प्रकट करते हैं और दूसरों के मन के भावों को सुनकर या पढ़कर जानते हैं। अब आप जान गए होंगे कि भाषा के द्वारा हम दो प्रकार से अपनी बात कहते हैं और दूसरों की बात सुनते हैं। इस प्रकार भाषा के दो रूप हुए। एक, मौखिक भाषा। दो, लिखित भाषा। एक, मौखिक भाषा। पहले चित्र में नेताजी भाषण दे रहे हैं तथा लोग उनका भाषण सुन रहे हैं। इसे भाषा का मौखिक रूप कहते हैं। मौखिक रूप भाषा का मूल रूप होता है। नेताजी भाषण दे रहे हैं। अध्यापिका पढ़ा रही हैं। अपने मन के भावों और विचारों को बोलकर प्रकट करना तथा दूसरे के मन के भावों और विचारों को सुनकर समझना भाषा का मौखिक रूप कहलाता है। दो, लिखित भाषा। दूसरे चित्र में शिक्षिका ने लिखकर कुछ बताया तथा बच्चों ने पढ़कर उसे समझा। इसे भाषा का लिखित रूप कहते हैं। भाषा के लिखित रूप को हम दीर्घकाल तक सुरक्षित रख सकते हैं। अपने मन के भावों और विचारों को लिखकर प्रकट करना तथा दूसरे के मन के भावों और विचारों को पढ़कर समझना भाषा का लिखित रूप कहलाता है। भारत के भिन्न-भिन्न प्रांतों में अलग-अलग भाषाएँ बोली जाती हैं। विश्व में सैकड़ों भाषाएँ बोली जाती हैं, जैसे अंग्रेज़ी, फ्रेंच, पुर्तगाली, जर्मन, स्पेनिश, अरबी, फारसी, चीनी, जापानी आदि विदेशी भाषाएँ हैं। इसे भी जानिए। भाषा की संविधान सभा द्वारा 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास हिंदी भारत संघ की राजभाषा के रूप में स्वीकार कर ली गई थी। इसीलिए हर वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है।
भारत की अन्य प्रमुख भाषाएँ हैं मराठी, मणिपुरी, कश्मीरी, पंजाबी, असमिया, बंगला, उड़िया आदि। ये सभी भाषाएँ भारतीय आर्य भाषा परिवार से संबंधित हैं। लिपि। आपने पढ़ा कि भाषा का मूल रूप मौखिक है। लिपि के द्वारा उसे लिखित रूप दिया जाता है। भाषा को लिखने के लिए जो चिन्ह प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें लिपि कहते हैं। अतः किसी भी भाषा के लिखित रूप का आधार उस भाषा की लिपि होती है। प्रत्येक भाषा की अपनी लिपि होती है। प्रमुख भाषाओं की लिपियाँ इस प्रकार हैं। भाषा, संस्कृत, हिंदी, मराठी और नेपाली। देवनागरी लिपि, भाषा पंजाबी, लिपि गुरुमुखी। भाषा अंग्रेज़ी, जर्मन, फ्रेंच, लिपि रोमन। भाषा उर्दू, लिपि फारसी। बोली, भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग बोलियाँ प्रचलित हैं। उदाहरण के लिए बुंदेलखंड क्षेत्र में बुंदेली, कुमाऊं क्षेत्र में कुमाऊनी, हरियाणा में हरियाणवी, छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ी आदि। बोली का क्षेत्र भाषा की अपेक्षा सीमित होता है। इसमें प्रायः साहित्य की रचना नहीं होती। प्रमुख क्षेत्रों की बोलियाँ। पश्चिम, खड़ी बोली, ब्रजभाषा, बुंदेली, बुंदेलखंड, हरियाणवी, कन्नौजी, पहाड़ी प्रदेश, गढ़वाली, गढ़वाल, मंडियाली, हिमाचल प्रदेश, कुमाऊनी, कुमाऊं, पूर्व, अवधी, छत्तीसगढ़ी, बघेली, बिहार, मगही, अंगिका, वज्जिका, भोजपुरी, राजस्थान, मारवाड़ी, मेवाड़ी, मेवाती, जयपुरी।
व्याकरण। इस वाक्य को पढ़िए। राहुल का दादी जी आई हैं। यह वाक्य व्याकरण की दृष्टि से गलत है। कैसे? दादी जी स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए राहुल का दादी जी के स्थान पर राहुल की दादी जी होना चाहिए। इसकी जानकारी हमें व्याकरण से मिलती है। अतः व्याकरण हमें भाषा को शुद्ध रूप से बोलना, पढ़ना और लिखना सिखाता है। व्याकरण वह शास्त्र है जो हमें भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान कराता है। व्याकरण की निम्नलिखित तीन इकाइयाँ हैं। एक, वर्ण। दो, शब्द। तीन, वाक्य। एक दृष्टि में भाषा के दो रूप हैं, मौखिक और लिखित। भाषा को लिखने हेतु निर्धारित चिन्हों को लिपि कहते हैं। व्याकरण से हम भाषा को शुद्ध बोलना, पढ़ना और लिखना सीखते हैं। पाठ दो, वर्ण और शब्द। लेटर्स एंड वर्ड्स वर्ण। प्रत्येक भाषा वाक्यों द्वारा बोली जाती है। वाक्य शब्दों से बनते हैं। शब्दों का निर्माण वर्णों से होता है। यही वर्ण भाषा की मूल तथा सबसे छोटी इकाई होते हैं। हम प्रतिदिन कुछ ध्वनियाँ सुनते हैं। कुछ ध्वनियों का अर्थ हम नहीं जानते, जैसे रेलगाड़ी के चलने की आवाज़, बर्तनों के टकराने की आवाज़। किंतु जो ध्वनियाँ मानव मुख से निकलती हैं, उनका अर्थ हमें ज्ञात होता है। इन्हीं ध्वनियों के मेल से शब्दों का निर्माण होता है। उदाहरण के लिए, धरती, रामायण, ये शब्द कई ध्वनियों से मिलकर बने हैं, जैसे धरती, ध जमा र जमा ती, ध जमा अ जमा र जमा अ जमा त जमा ई। रामायण, रा जमा मा जमा य जमा ण। बराबर र जमा आ जमा म जमा आ जमा य जमा अ जमा ण जमा अ।
भाषा की सबसे छोटी ध्वनि को वर्ण कहते हैं। वर्णमाला। वर्णों का व्यवस्थित क्रम वर्णमाला कहलाता है। वर्णमाला में दो प्रकार के वर्ण होते हैं। एक, स्वर, दो, व्यंजन। एक, स्वर। वे वर्ण जिनके उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती, स्वर कहलाते हैं। इनकी संख्या ग्यारह है। स्वर। अ, आ, ई ई, उ ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। अयोगवाह। अंग, अह। दो, व्यंजन। वे वर्ण जिनके उच्चारण में स्वर वर्ण की सहायता लेनी पड़ती है, व्यंजन कहलाते हैं। वर्णमाला में सभी व्यंजन स्वर अ की सहायता से बोले जाते हैं। यदि व्यंजनों में कोई स्वर संयुक्त न हो तो वे हलंत के साथ लिखे जाते हैं, जैसे क, ख आदि। इनकी संख्या तैंतीस है। व्यंजन क वर्ग, क, ख, ग, घ,
अंग।
च वर्ग, च, छ, ज, झ, य, ट वर्ग, ट, ठ, ड, ढ, ण, त वर्ग, त, थ, द, ध, न, प वर्ग, प, फ, ब, भ, म। अंतःस्थ, य, र, ल, व। ऊष्म व्यंजन, श, श, स, ह। अतिरिक्त वर्ण, ड़, ढ़। संयुक्त व्यंजन, ये दो व्यंजनों के संयोग से बने हैं। क जमा श बराबर क्ष, त जमा र बराबर त्र, ज जमा य बराबर ज्ञ, श जमा र बराबर श्र। आगत ध्वनि अ, ज, फ।
मात्राएँ। व्यंजनों को स्वरों की सहायता से बोला जाता है। व्यंजनों के साथ स्वर मात्रा के रूप में लिखे जाते हैं। स्वरों के निश्चित चिन्ह मात्रा कहलाते हैं। स्वर अ, मात्रा, कोई मात्रा नहीं। व्यंजन जमा मात्रा, म जमा अ बराबर म। उदाहरण, मन। आ आ की मात्रा, म जमा आ बराबर मा। माला, ए ए की मात्रा, म जमा ए बराबर मे। मिल, ई ई की मात्रा, म जमा ई की मात्रा बराबर मी। मीत, उ उ की मात्रा, म जमा उ की मात्रा बराबर मु। मुख, ऊ ऊ की मात्रा, म जमा ऊ की मात्रा बराबर मु। मूल, री री की मात्रा, म जमा री की मात्रा बराबर मृ। मृग, ए ए की मात्रा, म जमा ए की मात्रा बराबर मे। मेला, ए ए की मात्रा, म जमा ए बराबर मैं। मैला, ओ ओ की मात्रा, म जमा ओ की मात्रा बराबर मो। मोर, औ औ की मात्रा, म जमा औ की मात्रा बराबर मौ। मौसम। हिंदी की अन्य ध्वनियाँ। हिंदी में कुछ अन्य ध्वनियों का भी प्रयोग किया जाता है। अनुस्वार, अंग, अंक, अंगूर, अनुनासिक, अ, अंगूठी, अंधेरा, विसर्ग, अह, प्रातः, प्रायः, आगत ध्वनियाँ। औ, डॉक्टर, चौक, ज, ज़रूर, जरा, फ, गुफा, काफ़ी।
र से बनने वाले संयुक्त व्यंजन अलग-अलग रूपों में लिखे जाते हैं, जैसे र जमा म बराबर कर्म, क जमा र बराबर क्रम, ट जमा र बराबर ट्रक, र जमा श बराबर वर्ष, भ जमा र बराबर भ्रम, ड जमा र बराबर ड्रम। शब्द। आपने पढ़ा कि वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है। इनके सार्थक मेल से शब्द बनते हैं। उदाहरण के लिए, खेल शब्द में ख जमा ए जमा ल जमा अ वर्णों का मेल है। यदि वर्णों को उलटकर इसे लखे कर दिया जाए तो यह शब्द नहीं कहलाएगा, क्योंकि इसका कोई अर्थ नहीं निकलता है। इसी प्रकार बालक विद्यालय जाता है। इस वाक्य के चार खंड हैं। बालक जमा विद्यालय जमा जाता जमा है। वाक्य के इन्हीं खंडों को शब्द कहते हैं। बालक बराबर ब जमा आ जमा ल जमा अ जमा क जमा अ। विद्यालय बराबर व जमा ए जमा द जमा य जमा आ जमा ल जमा अ जमा य जमा अ। जाता ज जमा आ जमा त जमा आ। है ह जमा ए। आपने देखा, ऊपर दिए गए शब्द स्वर और व्यंजनों के मेल से बने हैं, अर्थात स्वर और व्यंजन के मेल से बहुत से शब्द बन सकते हैं, परंतु शब्द वही कहलाते हैं जिनका अर्थ होता है। स्वरों और व्यंजनों का सार्थक मेल शब्द कहलाता है। शब्द के भेद। शब्द कई प्रकार के होते हैं। इन्हें चार आधारों पर बांटा गया है। एक, उत्पत्ति के आधार पर। दो, रचना या बनावट के आधार पर। तीन, प्रयोग के आधार पर। चार, अर्थ के आधार पर।
एक, उत्पत्ति के आधार पर शब्द चार प्रकार के होते हैं। क, तत्सम, ख, तद्भव, ग, देशज, घ, विदेशज। दो, बनावट के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं। क, रूढ़, ख, यौगिक, ग, योगरूढ़। तीन, प्रयोग के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं। क, विकारी, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। ख, अविकारी, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। चार, अर्थ के आधार पर शब्द मुख्यतया तीन प्रकार के होते हैं। क, समानार्थी शब्द, ख, विलोम शब्द, ग, अनेकार्थक शब्द। वर्ण विच्छेद। शब्द में प्रयुक्त सभी वर्णों को अलग-अलग करना वर्ण विच्छेद कहलाता है। जैसे माला बराबर म जमा आ जमा ल जमा आ। कृषक क जमा री जमा श जमा अ जमा क जमा अ। तितली त जमा इ जमा त जमा अ जमा ल जमा ई। मौसम म जमा औ जमा स जमा अ जमा म जमा अ। एक दृष्टि में सबसे छोटी ध्वनि जिसके और खंड न हो वर्ण कहलाती है। वर्णों का।
पाठ चार। संज्ञा। नाउन। इस अनुच्छेद को पढ़िए। अंकिता के पिताजी का तबादला जयपुर से दिल्ली हो गया है। अंकिता ने अपनी माताजी के साथ रसोई घर का सामान लगवाया। उसने अरहर, चने और मसूर की दालें डिब्बे में रखीं। चीनी और चावल भी थैले से डिब्बे में डाले। फिर उसने अपनी पढ़ने की मेज पर पुस्तकों को व्यवस्थित किया। पेन तथा पेंसिल को एक तरफ़ रखा। अपनी प्यारी बिल्ली को केक खिलाया। रेफ्रिजरेटर में टिंडे, टमाटर, मिर्च और बैंगन आदि रखे। तभी उसकी मौसी जी आ गईं। उसने रेफ्रिजरेटर में से आम, सेब और केले निकालकर मौसी जी को खाने को दिए। मौसी जी को अंकिता के इस व्यवहार से बड़ी प्रसन्नता हुई। ऊपर वस्तुओं, स्थानों, व्यक्तियों, प्राणियों और भावों के नाम आए हैं। आइए इन्हें अलग-अलग करके लिखते हैं। वस्तु, अरहर, चने, मसूर की दाल, चीनी, चावल, थैला, डिब्बा, पुस्तकें, पेन, पेंसिल, मेज, केक, टिंडे, टमाटर, मिर्च, बैंगन, आम, सेब, केला। स्थान, जयपुर, दिल्ली, रसोई घर। व्यक्ति, पिताजी, माताजी, मौसी जी, अंकिता। प्राणी, बिल्ली। भाव, तबादला, व्यवहार, प्रसन्नता।
आपने देखा कि प्रत्येक व्यक्ति, वस्तु, स्थान और भाव के कुछ न कुछ नाम अवश्य होते हैं। इन नामों को ही संज्ञा कहते हैं। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे, मेरे पिताजी का नाम श्री संजय दीक्षित है। मेज पर फल रखे हैं। अंकिता की बिल्ली का नाम स्पाइसी है। लाल किला लाल पत्थरों से बना है। रिमझिम का घर दिल्ली में है। दादी की बीमारी ठीक हो गई। उपर्युक्त वाक्यों में व्यक्तियों, वस्तुओं, प्राणियों, स्थानों और भावों के नाम आए हैं। संज्ञा के भेद। संज्ञा के मुख्यतः तीन भेद होते हैं। एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा। दो, जातिवाचक संज्ञा। तीन, भाववाचक संज्ञा। एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा। किसी व्यक्ति, प्राणी, स्थान या वस्तु के विशेष नाम का बोध कराने वाले शब्दों को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सुभाष चंद्र बोस, विशेष व्यक्ति का नाम। श्रीमद् भगवद गीता, विशेष वस्तु का नाम। कुतुब मीनार, विशेष स्थान या इमारत का नाम आदि। दो, जातिवाचक संज्ञा। किसी प्राणी, वस्तु या स्थान की पूरी जाति का बोध कराने वाले शब्दों को जातिवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे हाथी, टेलीफोन, विद्यालय आदि। अन्य उदाहरण, व्यक्ति, नगर, कुत्ता, समुद्र, पहाड़, कॉपी, कुर्सी आदि। तीन, भाववाचक संज्ञा। किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण, दशा, स्थिति, अवस्था या भाव आदि का बोध कराने वाले शब्दों को भाववाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे बुढ़ापा, गर्मी, दया आदि। भाववाचक संज्ञा का कोई भौतिक स्वरूप नहीं होता, इसे मात्र अनुभव किया जा सकता है, जैसे ईमानदारी, सुंदरता, भूख, प्यास, शीतलता, प्रेम आदि।
अंग्रेज़ी व्याकरण के प्रभाव से कुछ विद्वान संज्ञा के दो और भेद स्वीकार करने लगे हैं, जो मूल रूप से जातिवाचक संज्ञा के ही उपभेद हैं। ये हैं समुदायवाचक संज्ञा तथा द्रव्यवाचक संज्ञा। एक, समुदायवाचक संज्ञा, जिन शब्दों से व्यक्तियों या वस्तुओं के समूह का बोध होता है, उन्हें समुदायवाचक या समूहवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे कक्षा, झुंड, भीड़, सभा, दल या टोली, समूह आदि। दो, द्रव्यवाचक संज्ञा। किसी द्रव्य, पदार्थ, धातु आदि का बोध कराने वाले शब्दों को द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे दूध, घी, तेल, सोना, चांदी आदि। इसे भी जानिए। जिन संज्ञा शब्दों को गिना जा सकता है, उन्हें गणनीय संज्ञा कहते हैं, जैसे केले, सेब, पुस्तकें आदि। जिन संज्ञा शब्दों को गिना नहीं जा सकता, उन्हें अगणनीय संज्ञा कहते हैं, जैसे बुढ़ापा, दया, सत्य आदि। भाववाचक संज्ञा बनाना। जातिवाचक संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया शब्दों से भाववाचक संज्ञा का निर्माण किया जा सकता है। आइए देखते हैं कैसे। शब्द, देव, भाववाचक संज्ञा, देवत्व। बच्चा, बचपन, कवि, कवित्व। चोर, चोरी, पशु, पशुत्व। मीठा, मिठास, स्त्री, स्त्रीत्व। अपना, अपनापन, थकना, थकावट। एक दृष्टि में प्रत्येक व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, स्थान और भाव का नाम अवश्य होता है। इन नामों को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के मुख्यतः तीन भेद होते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा तथा भाववाचक संज्ञा।
व्यक्तिवाचक संज्ञाओं से किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के विशेष नाम का बोध होता है। जातिवाचक संज्ञाएँ व्यक्ति, वस्तु या स्थान की पूरी जाति का बोध कराती हैं। भाववाचक संज्ञा संज्ञा के गुण, दोष या अवस्था आदि का बोध कराती हैं। अंग्रेज़ी व्याकरण के प्रभाव से संज्ञा के दो अन्य भेद स्वीकार किए जाने लगे हैं, समुदायवाचक तथा द्रव्यवाचक। समूह या समुदाय का बोध कराने वाले शब्द समूहवाचक या समुदायवाचक शब्द कहलाते हैं। द्रव्य, पदार्थ, धातु आदि का बोध कराने वाले शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाते हैं। पाठ पाँच। लिंग, जेंडर। इन चित्रों को देखिए और नीचे लिखे इनके नामों को पढ़िए। राजा, रानी, शिक्षक, शिक्षिका, शेर, शेरनी, मोर, मोरनी। यहाँ राजा, शिक्षक, शेर और मोर पुरुष जाति के नाम हैं तथा रानी, शिक्षिका, शेरनी और मोरनी स्त्री जाति के नाम हैं। सभी प्राणी, स्थान, वस्तुएँ और भाव किसी न किसी लिंग के होते हैं। शब्द के जिस रूप से उसके स्त्री या पुरुष जाति होने का बोध हो, उसे लिंग कहते हैं। लिंग दो प्रकार के होते हैं। एक, स्त्रीलिंग। दो, पुल्लिंग। एक, स्त्रीलिंग। संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके स्त्री जाति होने का बोध होता है, उसे स्त्रीलिंग कहते हैं। दो, पुल्लिंग। संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके पुरुष जाति के होने का बोध होता है, उसे पुल्लिंग कहते हैं। प्राणियों या वस्तुओं के पुरुष या स्त्री जाति होने का पता लिंग से चलता है। संज्ञाएँ चाहे सजीव हों या निर्जीव, वे पुल्लिंग या स्त्रीलिंग होती हैं, जैसे सजीव प्राणीवाचक, लड़की दौड़ती है, स्त्रीलिंग। निर्जीव प्राणीवाचक, रेलगाड़ी चलती है, स्त्रीलिंग। कुत्ता भौंकता है, पुल्लिंग। स्कूटर चलता है, पुल्लिंग।
इसे भी जानिए। जीव जगत में लिंग का प्राकृतिक भेद होता है। जैसे पिताजी भोजन कर रहे हैं, माताजी खाना बना रही हैं। प्राणीवाचक संज्ञा शब्दों में लिंग की पहचान उसके नर या मादा होने के कारण सरलता से हो जाती है। किंतु अप्राणीवाचक संज्ञा शब्दों में लिंग की पहचान या तो उनके साथ लगने वाली क्रियाओं से या उनकी विशेषता बताने वाले विशेषण पदों से हो सकती है। जैसे, टीवी चल रहा है, क्रिया से पहचान, टॉर्च जल रही है, क्रिया से पहचान, यह बड़ा घर है, विशेषण से पहचान, यह मोटी पुस्तक है, विशेषण से पहचान। हिंदी में उपाधि या पदवी शब्द के लिंग का निर्धारण क्रिया के द्वारा होता है। ये उभयलिंगी शब्द होते हैं, जैसे एक, राष्ट्रपति गणतंत्र दिवस समारोह का उद्घाटन करेंगे। पुल्लिंग। दो, लोकसभा अध्यक्ष आज विदेश यात्रा पर जा रही हैं। स्त्रीलिंग। इसी प्रकार के अन्य शब्द हैं राजदूत, निदेशक, प्रोफेसर, सचिव, सभापति आदि। कुछ पुल्लिंग स्त्रीलिंग शब्दों की सूची। पुल्लिंग आदमी, स्त्रीलिंग औरत, धनवान धनवती, बैल गाय, वर वधू, शिष्य शिष्या, लेखक लेखिका, कवि कवयित्री, अभिनेता अभिनेत्री, पंडित पंडिताइन, विधुर विधवा, नायक नायिका, पिता माता, पुरुष स्त्री, श्रीमान श्रीमती, नौकर नौकरानी, नर नारी, सम्राट सम्राज्ञी, माली मालिन, विद्वान विदुषी, अध्यापक अध्यापिका, हाथी हथनी, गुणवान गुणवती, ससुर सास, सुनार सुनारिन, धोबी धोबिन, सिंह सिंहनी, बाघ बाघिन, चूहा चूहिया, ऊंट ऊंटनी, चिड़ा, चिड़िया, घोड़ा, घोड़ी, ग्वाला, ग्वालिन, देवर, देवरानी, जाट, जाटनी, स्वामी, स्वामिनी, छात्र, छात्रा, ब्राह्मण, ब्राह्मणी, बेटा, बेटी, चौधरी, चौधराइन, पड़ोसी, पड़ोसिन, बिलाव, बिल्ली, सेठ, सेठानी, युवक, युवती, बंदर, बंदरिया, बुआ, फूफा। प्रायः पुल्लिंग के रूप में प्रयोग किए जाने वाले शब्द। हिंदी दिनों एवं महीनों के नाम। सोमवार, मंगलवार, चैत्र, बैसाख आदि। पर्वतों के नाम। हिमालय, सतपुड़ा, विंध्याचल आदि। ग्रहों के नाम। सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध आदि। पृथ्वी स्त्रीलिंग है। पेड़ों तथा फलों के नाम। आम, नीम, जामुन, केला आदि। इमली, लीची, नाशपाती, खुबानी स्त्रीलिंग हैं। देशों के नाम। भारत, चीन, रूस आदि। धातुओं के नाम। सोना, तांबा, पीतल, लोहा आदि। चांदी स्त्रीलिंग है। रत्नों के नाम। हीरा, मोती, नीलम आदि। अनाजों के नाम। गेहूँ, चावल, चना, जौ आदि। फूलों के नाम। गेंदा, गुलाब, कमल, बेला आदि। प्रायः स्त्रीलिंग के रूप में प्रयोग किए जाने वाले शब्द। नदियों के नाम। गंगा, गोदावरी, कृष्णा, यमुना, कावेरी आदि। भाषाओं एवं लिपियों के नाम। हिंदी, अंग्रेज़ी, उर्दू, देवनागरी, गुरुमुखी आदि। तिथियों के नाम। प्रथमा, द्वितीया, अमावस्या, पूर्णिमा आदि।
जिन शब्दों के अंत में ई, आवट, या, ता, आई, आहट, आस आते हैं, वे प्रायः स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे नदी, चांदी, बनावट, थकावट, डिबिया, लुटिया, मित्रता, शत्रुता, पढ़ाई, घबराहट, मिठास, खटास आदि। एक दृष्टि में लिंग से संज्ञा शब्दों के पुरुष या स्त्री जाति होने का बोध होता है। लिंग दो प्रकार के होते हैं, स्त्रीलिंग तथा पुल्लिंग। क्रिया या विशेषण द्वारा कुछ शब्दों के स्त्रीलिंग या पुल्लिंग होने की पहचान होती है। संज्ञाएँ चाहे सजीव हों या निर्जीव, वे पुल्लिंग या स्त्रीलिंग होती हैं। कुछ शब्द उभयलिंगी भी होते हैं, अर्थात वे स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों के लिए प्रयुक्त होते हैं। पाठ छह। वचन, नंबर। रंग बिरंगी प्यारी तितली फूल पर मंडराए तितली। रंग बिरंगी प्यारी तितलियाँ फूलों पर मंडराए तितलियाँ। उपर्युक्त पहले चित्र में तितली से एक तितली का तथा फूल से एक फूल का पता चलता है, जबकि दूसरे चित्र में तितलियाँ से एक से अधिक अर्थात अनेक तितलियों का तथा फूलों से एक से अधिक अर्थात अनेक फूलों का पता चलता है। शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेक होने का बोध होता है, उसे वचन कहते हैं। वचन दो प्रकार के होते हैं। एक एक वचन। दो, बहुवचन। एक एक वचन। शब्द के जिस रूप से उसके एक होने का बोध होता है, उसे एक वचन कहते हैं। जैसे लड़की, टॉफी, पुस्तक, बिल्ली आदि। दो, बहुवचन। शब्द के जिस रूप से उसके एक से अधिक होने का बोध होता है, उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे लड़कियाँ, टॉफियाँ, पुस्तकें, बिल्लियाँ आदि।
इसे भी जानिए। गणनीय संज्ञा पदों के बहुवचन रूप होते हैं, जैसे केला, केले, लड़का, लड़के, झंडा, झंडे, टोपी, टोपियाँ। अगणनीय संज्ञा पदों के बहुवचन रूप नहीं होते हैं, जैसे पानी, दूध, चीनी, तेल आदि। वचन संबंधी कुछ नियम। एक, वचन के बदलने से वाक्य में संज्ञा और क्रिया का रूप भी बदल जाता है। कई बार वचन के बदलने से संज्ञा का रूप नहीं बदलता। कुछ संज्ञा शब्द एक वचन और बहुवचन में एक जैसे रहते हैं, जैसे बादल, आदमी, पेड़, पिता, सैनिक, घर, हाथ, साधु, मंदिर आदि। ऐसे शब्द जब वाक्यों में प्रयोग किए जाते हैं, तब क्रिया का रूप बदल जाता है। निम्न वाक्यों को देखें। सैनिक जा रहा है। सैनिक जा रहे हैं। पेड़ झूम रहा है। पेड़ झूम रहे हैं। दो, कई बार वाक्य में प्रयोग करते समय कई संज्ञा शब्दों का भी रूप बदल जाता है, जैसे साधु ने भोजन कर लिया, साधुओं ने भोजन कर लिया। पेड़ पर फल लगे हैं, पेड़ों पर फल लगे हैं। तीन, आदर देने या सम्मान प्रकट करने के लिए बहुवचन का प्रयोग करते हैं, जैसे नाना जी आ रहे हैं, नेहरू जी महान थे। चार, कुछ शब्द सदा एक वचन के रूप में प्रयोग किए जाते हैं, जैसे जनता, सोना, भीड़, पानी, बरसात आदि। पाँच, कुछ शब्द सदा बहुवचन के रूप में प्रयोग किए जाते हैं, जैसे हस्ताक्षर, बाल, प्राण, दर्शन, आँसू आदि। छह, यदि संज्ञा शब्द से पहले दो, तीन, चार, बहुत से, कई, अनेक आदि शब्द आ जाएँ, तो भी संज्ञा शब्द बहुवचन होते हैं, जैसे पाँच गाय, बहुत से बालक आदि।
सात, शब्द के अंत में यदि ई या उ हो तो बहुवचन में बदलने पर वह ई या उ हो जाता है। जैसे मक्खी, मक्खियाँ, वधू, वधुएँ, साड़ी, साड़ियाँ, बहू, बहुएँ। एक वचन, मक्खी, बहुवचन, मक्खियाँ, लड़की, लड़कियाँ, नारी, नारियाँ, नीति, नीतियाँ, कुर्सी, कुर्सियाँ, लिपि, लिपियाँ, रीति, रीतियाँ, टोपी, टोपियाँ, दवाई, दवाइयाँ, नदी, नदियाँ, तिथि, तिथियाँ, पंक्ति, पंक्तियाँ, गुड़िया, गुड़ियाँ, लुटिया, लुटियाँ, चिड़िया, चिड़ियाँ, परीक्षा, परीक्षाएँ, महिला, महिलाएँ, लता, लताएँ, माला, मालाएँ, बहू, बहुएँ, वस्तु, वस्तुएँ, रात, रातें, कमीज, कमीजें, गाय, गायें, आँख, आँखें, खिलौना, खिलौने, झंडा, झंडे। एक दृष्टि में शब्द के जिस रूप से उसकी संख्या का ज्ञान होता है, उसे वचन कहते हैं। वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। शब्द के जिस रूप से एक संख्या का बोध होता है, उसे एक वचन कहते हैं। शब्द के जिस रूप से एक से अधिक संख्या का बोध होता है, उसे बहुवचन कहते हैं। संज्ञा और क्रिया दोनों के रूप वचन के अनुसार बदलते हैं। आदर देने के लिए एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग करते हैं। पाठ सात, सर्वनाम, प्रोनाउन। इस अनुच्छेद को ध्यान से पढ़िए। मेरा नाम राघव है। मेरे मित्र का नाम मानस है। वह मेरे घर के पास रहता है। वह पढ़ने में बहुत अच्छा है। उसे सभी लोग प्यार करते हैं। उसके पिताजी डॉक्टर हैं। उसने प्रथम आकर अपने पिताजी का नाम रोशन किया।
यहाँ राघव ने अपने लिए मेरा, मेरे तथा मानस के लिए वह, उसे, उसके, उसने आदि शब्दों का प्रयोग किया है। राघव और मानस नाम हैं। नाम को संज्ञा कहते हैं। राघव और मानस के स्थान पर जितने भी शब्द आए हैं, वे सर्वनाम हैं। सर्वनाम शब्दों के प्रयोग से भाषा सुंदर बनती है और संज्ञा शब्दों को बार-बार दोहराना नहीं पड़ता है। संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के छह भेद होते हैं। एक, पुरुषवाचक सर्वनाम। दो, निश्चयवाचक सर्वनाम। तीन, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। चार, प्रश्नवाचक सर्वनाम। पाँच, संबंधवाचक सर्वनाम। छह, निजवाचक सर्वनाम। एक, पुरुषवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम बोलने वाले, सुनने वाले या जिसके बारे में बात की जा रही है, उसके लिए प्रयुक्त होते हैं, उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहा जाता है। जैसे, मैं बस से स्कूल जाता हूँ, तुम किससे जाते हो? वह साइकिल से जाता है। यहाँ मैं, तुम और वह पुरुषवाचक सर्वनाम हैं। दो, निश्चयवाचक सर्वनाम। निश्चित व्यक्ति या वस्तु के लिए प्रयोग किए जाने वाले सर्वनाम निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे, इस पुस्तक को देखो, यह कितनी उपयोगी है। वह मेरा घर है। यह, वह, इन्हें, उन्हें, इसका, उसका आदि निश्चयवाचक सर्वनाम है। तीन, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। किसी अनिश्चित व्यक्ति, वस्तु या घटना के लिए प्रयुक्त होने वाले सर्वनाम अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे, जल्दी से छिप जाओ, कोई आ रहा है। जरा संभल कर, फर्श पर कुछ गिरा है। कोई, इन्हें, कुछ, किसी का, किसी को आदि अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। चार, प्रश्नवाचक सर्वनाम। किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के बारे में प्रश्न करने वाले सर्वनाम शब्दों को प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। कल तुम्हारे घर कौन आया था? वह कहाँ गया है? कब, क्या, कहाँ, किसे, किसका, कौन आदि प्रश्नवाचक सर्वनाम हैं। पाँच, संबंधवाचक सर्वनाम। वे सर्वनाम जो वाक्य में आने वाले व्यक्ति, वस्तु या स्थान आदि का अन्य शब्दों से संबंध जोड़ते हैं, संबंधवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे, जिसकी लाठी उसकी भैंस, जैसा करोगे वैसा भरोगे, जो, वह, जिसकी, उसकी, जैसा, वैसा आदि संबंधवाचक सर्वनाम हैं। छह, निजवाचक सर्वनाम, कर्ता अर्थात काम करने वाले के अपनेपन या निजता का बोध कराने वाले शब्द निजवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे, वह स्वयं आया था, यह काम मैं खुद कर लूँगा। अपने आप, स्वयं, खुद, आप आदि निजवाचक सर्वनाम हैं। इसे भी जानिए। सर्वनाम शब्दों के भी वचन बदलते हैं। जैसे एक वचन, मैं, बहुवचन, हम, तुम, आप, यह, तुम सब, आप सब, ये, किसे, जिसे, उसे, किन्हें, जिन्हें, उन्हें, वह, वे, इस, इसका, इसे, इन, इनका, इन्हें, उस, उसका, उन, उनका। शिक्षण संकेत। बच्चों को बताएँ कि आप आदर सूचक शब्द है, इसलिए अपने से बड़ों व आदरणीय व्यक्ति के लिए आप सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है। एक दृष्टि में संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। सर्वनाम शब्दों में भी एक वचन और बहुवचन होते हैं। सर्वनाम के छह भेद होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम तथा निजवाचक सर्वनाम। सर्वनाम शब्दों के भी वचन बदलते हैं। पाठ आठ। विशेषण। एडजेक्टिव। इस अनुच्छेद को ध्यान से पढ़िए।
सिया अपने पिताजी के साथ एक सुंदर पार्क में गई। वहाँ चारों ओर रंग बिरंगे फूलों पर तितलियाँ मंडरा रही थीं। कुछ पक्षी मीठी आवाज़ में चहचहा रहे थे। हरे भरे वृक्ष मन को सुकून देते थे। वहाँ नरम घास पर चलना आनंददायक था। एक सुंदर रंग बिरंगे कुछ मीठी हरे भरे तथा नरम शब्द संज्ञा शब्दों की विशेषता बता रहे हैं। ये शब्द विशेषण हैं। संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताई जाती है, उन्हें विशेष्य कहते हैं। दिए गए वाक्य को ध्यान से पढ़िए। मिनी बहुत सुंदर है। ऊपर दिए गए वाक्य में सुंदर शब्द विशेषण तथा मिनी विशेष्य है। यहाँ बहुत शब्द सुंदर शब्द से पहले आकर उसको विशेषता प्रदान करता है। ऐसे शब्द प्रविशेषण कहलाते हैं। अतः जो शब्द विशेषण की विशेषता बताते हैं, वे प्रविशेषण कहलाते हैं। विशेषण के भेद। विशेषण के चार भेद होते हैं। एक, गुणवाचक विशेषण। दो, संख्यावाचक विशेषण। तीन, परिमाणवाचक विशेषण। चार, सार्वनामिक विशेषण। एक, संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दोष, स्वभाव, दशा, आकार, रंग, गंध, अवस्था आदि बताने वाले विशेषण शब्द गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं। प्राणी, वस्तु, स्थान आदि के अपने अपने गुण दोष ही उसकी विशेषताएँ होती हैं। जैसे रिमझिम ने नया स्वेटर पहना है। मारिया सुंदर है। यहाँ नई और सुंदर शब्द गुणवाचक विशेषण हैं।
अन्य गुणवाचक विशेषण शब्द। मोटा, पुराना, स्वस्थ, काला, गोरा, परिश्रमी, लालची, गीली, अगला, कुरूप, पिछला, पंजाबी, रूसी, गोल, भारी, पीली, सफ़ेद, भला, अनुचित, शांत, गरम आदि। दो, संख्यावाचक विशेषण। संज्ञा या सर्वनाम की संख्या बताने वाले विशेषण शब्द संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं, जैसे चार पक्षी उड़ रहे हैं। दोनों बच्चों के बीच में माताजी खड़ी हैं। यहाँ चार और दोनों शब्द संख्यावाचक विशेषण हैं। अन्य संख्यावाचक विशेषण शब्द दो, चार, सभी, नौ, चौगुना, सातों, प्रत्येक, आधा, चौथाई आदि। संख्यावाचक विशेषण के दो भेद होते हैं। क, निश्चित संख्यावाचक विशेषण। यह विशेष्य की निश्चित संख्या का बोध कराता है, जैसे पंद्रह रुपए, तीसरा बालक आदि। ख, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। इसमें विशेष्य की अनिश्चित संख्या का बोध होता है, जैसे कई लोग, काफ़ी बच्चे, कुछ केले आदि। तीन, परिमाणवाचक विशेषण। संज्ञा या सर्वनाम की मात्रा या परिमाण के बारे में बताने वाले विशेषण शब्दों को परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे सोनाली तीन किलो चीनी लाई, अंतरा काफ़ी दूध लेती है। यहाँ तीन किलो और काफ़ी शब्द परिमाणवाचक विशेषण हैं।
कुछ अन्य परिमाणवाचक विशेषण। कम, थोड़ा, कुछ, अधिक, सब, बहुत, दो किलो, सौ मीटर आदि। परिमाणवाचक विशेषण के भी दो भेद होते हैं। क, निश्चित परिमाणवाचक विशेषण। तीन मीटर कपड़ा, चार लीटर दूध आदि। ख, अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। कम वर्षा, अधिक भोजन आदि। चार, सार्वनामिक विशेषण। संज्ञा या सर्वनाम से पहले आकर उनकी विशेषता बताने वाले सर्वनाम शब्दों को सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे, इस विद्यालय में हम पढ़ते हैं, ये आम पके हैं। यहाँ इस और यह शब्द सार्वनामिक विशेषण हैं। कुछ अन्य सार्वनामिक विशेषण, वह, यह, वे, ये, कोई, ऐसी, ऐसा आदि। निश्चयवाचक सर्वनाम और सार्वनामिक विशेषण में अंतर। किसी निश्चित व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, घटना आदि के लिए प्रयुक्त होने वाले सर्वनाम निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे क, वहाँ जो कार खड़ी है वह मेरी है। ख, इससे मिलिए, यह मेरी बहन है। सार्वनामिक विशेषण किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु आदि के पहले आकर उसकी विशेषता बताता है। जैसे
क वह कार दिनेश की थी। ख यह लड़की मेरी बहन है।
एक दृष्टि में संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। जिन शब्दों की विशेषता बताई जाती है उन्हें विशेष्य कहते हैं। विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम के गुण, नाप, तौल और संख्या आदि के बारे में बताते हैं। विशेषण के चार भेद होते हैं। गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण तथा सार्वनामिक विशेषण।
पाठ नौ, क्रिया तथा काल, वर्ब एंड टेंस। इन चित्रों को देखिए और नीचे लिखे वाक्यों को पढ़िए। कबूतर उड़ रहा है। नाई बाल काट रहा है। माताजी खाना पका रही हैं। राजू साइकिल चला रहा है। यहाँ उड़ रहा है, काट रहा है, पका रही है, चला रहा है। इन शब्दों से उड़ने, काटने, पकाने, चलाने के कार्यों का पता चलता है। दौड़ना, खाना, पढ़ना, लिखना, चलना, किया, करेगा, जाएगा, है, हैं, हूँ, था, थे आदि क्रियापद हैं। जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चलता है, उन्हें क्रिया कहते हैं। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। काम करने वाले को कर्ता कहते हैं और कर्ता द्वारा किए गए कार्य का फल जिस पर पड़ता है, उसे कर्म कहते हैं। जैसे, संजना गाना गा रही है। कर्ता संजना, क्रिया गा रही है। कर्म गाना। माताजी फल खा रही हैं। कर्ता माताजी, क्रिया खा रही हैं। कर्म फल। क्रिया के भेद। क्रिया के मुख्य रूप से दो भेद हैं। एक, सकर्मक क्रिया। दो, अकर्मक क्रिया। एक, सकर्मक क्रिया। जिन शब्दों में क्रिया के साथ कर्म होता है, वे सकर्मक क्रियाएँ कहलाती हैं। इन चित्रों को ध्यान से देखिए। सचिन क्रिकेट खेलता है। श्वेता गाना गा रही है। पंकज पाठ पढ़ता है। माँ खाना परोसती है। इन वाक्यों में क्या प्रश्न करने पर एक सटीक उत्तर मिलता है तथा इसमें कर्ता का फल कर्म पर पड़ता है। जैसे, सचिन क्या खेलता है? क्रिकेट। श्वेता क्या गाती है? गाना। दो, अकर्मक क्रिया।
जिन वाक्यों में क्रिया के साथ कर्म नहीं होता, वे अकर्मक क्रियाएँ कहलाती हैं। इन चित्रों को ध्यान से देखिए। मयंक नहा रहा है, सौरभ नाचता है, पंकज हंसता है, ऋचा दौड़ती है। इन वाक्यों में कौन लगाकर प्रश्न करने पर उत्तर प्राप्त होता है, परंतु क्या प्रश्न करने पर उत्तर नहीं मिलता। इस क्रिया में कर्म की भी आवश्यकता नहीं होती, अतः ये सभी क्रियाएँ अकर्मक हैं। इसे भी जानिए। कुछ सकर्मक क्रियाओं के लिए दो कर्मों की आवश्यकता पड़ती है। इन क्रियाओं को द्विकर्मक क्रिया कहा जाता है। जैसे क, जतिन ने मयंक को घड़ी दी। कर्म एक मयंक, दो घड़ी। ख, मैं नीरज को पत्र लिखूँगा। कर्म एक नीरज, दो पत्र। धातु, क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है। क्रियाओं के सामान्य रूप हंसना, खाना, पढ़ना, दौड़ना आदि में से ना निकाल देने पर जो रूप रह जाता है उसे धातु कहते हैं। जैसे हंस, खा, पढ़, दौड़ आदि। कुछ अन्य क्रियाओं के सामान्य रूप और धातु रूप दिए जा रहे हैं। सामान्य रूप उड़ना, धातु रूप उड़, चलना चल, लिखना लिख, उठना उठ, तैरना तैर, सोना सो, पढ़ना पढ़, हंसना हंस, गाना गा। काल, क्रिया के जिस रूप से क्रिया के होने के समय का पता चले उसे काल कहते हैं। काल का अर्थ समय होता है। निम्नलिखित वाक्यों पर ध्यान दीजिए। मैंने पुस्तक पढ़ी थी। भूतकाल, क्रिया हो चुकी है। राहुल पुस्तक पढ़ रहा है। वर्तमान काल, क्रिया अभी हो रही है। मैं कल विद्यालय जाऊंगा। भविष्यत काल, क्रिया अभी होनी है। उपर्युक्त वाक्यों के अनुसार क्रिया के तीन काल होते हैं। एक भूतकाल, दो वर्तमान काल, तीन भविष्यत काल।
एक दृष्टि में किसी काम के करने या होने को क्रिया कहते हैं। कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। काल के तीन भेद हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यत काल। पाठ नौ, क्रिया तथा काल, वर्ब एंड टेंस। इन चित्रों को देखिए और नीचे लिखे वाक्यों को पढ़िए। कबूतर उड़ रहा है, नाई बाल काट रहा है, माताजी खाना पका रही हैं, राजू साइकिल चला रहा है। यहाँ उड़ रहा है, काट रहा है, पका रही है, चला रहा है। इन शब्दों से उड़ने, काटने, पकाने, चलाने के कार्यों का पता चलता है। दौड़ना, खाना, पढ़ना, लिखना, चलना, किया, करेगा, जाएगा, है, हैं, हूँ, था, थे आदि क्रियापद हैं। जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चलता है, उन्हें क्रिया कहते हैं। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। काम करने वाले को कर्ता कहते हैं और कर्ता द्वारा किए गए कार्य का फल जिस पर पड़ता है, उसे कर्म कहते हैं। जैसे संजना गाना गा रही है। कर्ता संजना, क्रिया गा रही है, कर्म गाना। माताजी फल खा रही हैं। कर्ता माताजी, क्रिया खा रही हैं, कर्म फल। क्रिया के भेद। क्रिया के मुख्य रूप से दो भेद हैं। एक, सकर्मक क्रिया। दो, अकर्मक क्रिया। एक, सकर्मक क्रिया। जिन शब्दों में क्रिया के साथ कर्म होता है, वे सकर्मक क्रियाएँ कहलाती हैं। इन चित्रों को ध्यान से देखिए। सचिन क्रिकेट खेलता है। श्वेता गाना गा रही है। पंकज पाठ पढ़ता है। माँ खाना परोसती है।
इन वाक्यों में क्या प्रश्न करने पर एक सटीक उत्तर मिलता है तथा इसमें कर्ता का फल कर्म पर पड़ता है। जैसे, सचिन क्या खेलता है? क्रिकेट। श्वेता क्या गाती है? गाना। दो, अकर्मक क्रिया। जिन वाक्यों में क्रिया के साथ कर्म नहीं होता, वे अकर्मक क्रियाएँ कहलाती हैं। इन चित्रों को ध्यान से देखिए। मयंक नहा रहा है। सौरभ नाचता है। पंकज हंसता है। ऋचा दौड़ती है। इन वाक्यों में कौन लगाकर प्रश्न करने पर उत्तर प्राप्त होता है, परंतु क्या प्रश्न करने पर उत्तर नहीं मिलता। इस क्रिया में कर्म की भी आवश्यकता नहीं होती। अतः ये सभी क्रियाएँ अकर्मक हैं। इसे भी जानिए। कुछ सकर्मक क्रियाओं के लिए दो कर्मों की आवश्यकता पड़ती है। इन क्रियाओं को द्विकर्मक क्रिया कहा जाता है। जैसे क, जतिन ने मयंक को घड़ी दी। कर्म, एक मयंक, दो घड़ी। ख, मैं नीरज को पत्र लिखूँगा। कर्म, एक नीरज, दो पत्र। धातु, क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है। क्रियाओं के सामान्य रूप हंसना, खाना, पढ़ना, दौड़ना आदि में से ना निकाल देने पर जो रूप रह जाता है, उसे धातु कहते हैं। जैसे हंस, खा, पढ़, दौड़ आदि। कुछ अन्य क्रियाओं के सामान्य रूप और धातु रूप दिए जा रहे हैं। सामान्य रूप उड़ना, धातु रूप उड़, चलना, चल, लिखना, लिख, उठना, उठ, तैरना, तैर, सोना, सो, पढ़ना, पढ़, हंसना, हंस, गाना, गा।
काल। क्रिया के जिस रूप से क्रिया के होने के समय का पता चले, उसे काल कहते हैं। काल का अर्थ समय होता है। निम्नलिखित वाक्यों पर ध्यान दीजिए। मैंने पुस्तक पढ़ी थी। भूतकाल, क्रिया हो चुकी है। राहुल पुस्तक पढ़ रहा है। वर्तमान काल, क्रिया अभी हो रही है। मैं कल विद्यालय जाऊँगा। भविष्यत काल, क्रिया अभी होनी है। उपर्युक्त वाक्यों के अनुसार क्रिया के तीन काल होते हैं। एक, भूतकाल। दो, वर्तमान काल। तीन, भविष्यत काल। एक दृष्टि में किसी काम के करने या होने को क्रिया कहते हैं। कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। काल के तीन भेद हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यत काल। पाठ दस। अविकारी या अव्यय शब्द।
Indeclinable words.
क्रिया विशेषण। इन चित्रों को देखिए और नीचे लिखे वाक्यों को पढ़िए। दादाजी धीरे धीरे चलते हैं। हिरन तेज दौड़ता है। अचानक वर्षा होने लगी। कार्तिक बहुत थक गया। उपर्युक्त वाक्यों में धीरे धीरे तेज, अचानक और बहुत शब्द क्रिया की विशेषता बता रहे हैं। पहले वाक्य में चलने की क्रिया धीरे धीरे हो रही है। दूसरे वाक्य में दौड़ने की क्रिया तेज हो रही है। तीसरे वाक्य में बरसने की क्रिया अचानक होने लगी तथा चौथे वाक्य में बहुत शब्द से पता चलता है कि थकने की क्रिया बहुत हुई। इस प्रकार इन सभी शब्दों से हमें क्रिया की विशेषता का पता चलता है। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया विशेषण वाक्य में कैसे, कब, कहाँ, कितना आदि प्रश्नों के उत्तर देते हैं।
क्रिया विशेषण के भेद। क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं। एक, रीतिवाचक। क्रिया की रीति या ढंग को बताने वाले। धीरे धीरे तेज, हल्के से आदि। दो, कालवाचक। क्रिया का काल या समय बताने वाले। कल, आज, प्रतिदिन आदि। तीन, स्थानवाचक। क्रिया का स्थान बताने वाले। भीतर, बाहर, ऊपर, यहाँ आदि। चार, परिमाणवाचक। क्रिया का परिमाण या मात्रा बताने वाले। अधिक, कम, ज़्यादा आदि। शिक्षा इसे भी जानिए। विशेषण तथा क्रिया विशेषण में अंतर। हिंदी व्याकरण में ऐसे कई शब्द हैं जो विशेषण और क्रिया विशेषण दोनों रूपों में प्रयुक्त होते हैं। ऐसे शब्द विशेषण के रूप में सदा संज्ञाओं से पहले प्रयुक्त होते हैं, परंतु क्रिया विशेषण के रूप में वे क्रियाओं की विशेषता प्रकट करते हैं, जैसे विशेषण, सत्य कथन, क्रिया विशेषण, सत्य बोलना, विशेषण, निकट स्थान, क्रिया विशेषण, निकट आना। एक दृष्टि में क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं, रीतिवाचक, कालवाचक, स्थानवाचक और परिमाणवाचक। क्रिया विशेषण से क्रिया करने के ढंग, समय, स्थान, मात्रा आदि का पता चलता है। संबंध बोधक। इन चित्रों को देखिए और नीचे लिखे वाक्यों को पढ़िए। वर्तिका माँ के बिना कहीं नहीं जाती। नेहा विद्यालय तक गई है। सुरेश परिवार सहित शादी में गया। सलोनी अपनी बहन के समान सुंदर है। उपर्युक्त वाक्यों में के बिना, तक, सहित, के समान शब्द संज्ञा के बाद आए हैं। ये शब्द संज्ञाओं का संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों से करा रहे हैं।
पहले वाक्य में के बिना शब्द माँ संज्ञा का संबंध जाति क्रिया से जोड़ता है। दूसरे वाक्य में तक शब्द विद्यालय संज्ञा का संबंध गई क्रिया से जोड़ता है। तीसरे वाक्य में सहित शब्द परिवार संज्ञा का संबंध गया क्रिया से जोड़ता है। चौथे वाक्य में के समान शब्द सलोनी संज्ञा का संबंध है क्रिया से जोड़ता है। अतः ये सभी शब्द संबंध बोधक हैं। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के बाद आते हैं और उस संज्ञा या सर्वनाम का संबंध वाक्य के दूसरे शब्द से बताते हैं, उन्हें संबंध बोधक कहते हैं। जैसे, के ऊपर, से दूर, के विरुद्ध, की अपेक्षा, के आगे आदि। उदाहरण, एक, बैंक के निकट डाकघर है। दो, दरियागंज के मध्य गोलचा सिनेमा हॉल है। तीन, मेरे भाई के पास पुस्तकें हैं। चार, राघव ने पत्र के द्वारा सूचित किया। पाँच, मेरे घर के सामने बस स्टैंड है। इस प्रकार के निकट, के मध्य, के पास, के द्वारा, के सामने, के ऊपर, से दूर, की अपेक्षा, के विरुद्ध, के आगे आदि संबंध बोधक शब्द हैं। एक दृष्टि में संबंध बोधक शब्द संज्ञा या सर्वनाम के साथ लगते हैं। संबंध बोधक शब्द संज्ञा या सर्वनाम का संबंध वाक्य के दूसरे शब्द से बताते हैं। समुच्चय बोधक। इन चित्रों को देखिए और नीचे लिखे वाक्यों को पढ़िए। सपना और प्रभात घर जा रहे हैं। संजना या वर्तिका गीत गाएँगी। गौरव अच्छा छात्र ही नहीं, बल्कि अच्छा खिलाड़ी भी है। छुट्टी मिल गई, इसलिए सचिन घर आ गया। यहाँ और या बल्कि इसलिए शब्द दो शब्दों या दो वाक्यों को जोड़ने का काम कर रहे हैं और शब्द सपना और प्रभात को जोड़ रहा है।
या शब्द संजना और वर्तिका को जोड़ रहा है, बल्कि शब्द दो वाक्यों, गौरव अच्छा छात्र ही नहीं है, गौरव अच्छा खिलाड़ी भी है को जोड़ रहा है। इसलिए शब्द भी दो वाक्यों, सचिन को छुट्टी मिल गई, सचिन घर आ गया को जोड़ रहा है। और या बल्कि, इसलिए समुच्चय बोधक शब्द हैं। इन शब्दों को योजक भी कहते हैं। दो शब्दों, पदबंधों, वाक्यांशों और वाक्य को जोड़ने वाले शब्द समुच्चय बोधक अथवा योजक कहलाते हैं। समुच्चय बोधक शब्दों के अन्य उदाहरण। एक, शिखा को परीक्षा देने जाना था, परंतु नहीं जा सकी। दो, परीक्षा रोक देनी पड़ी, क्योंकि पेपर लीक हो गया था। तीन, जतिन दिन रात पढ़ने लगा ताकि कक्षा में प्रथम आ सके। चार, अगर कुछ बनना चाहते हो तो खूब पढ़ो। पाँच, राजीव और सचिन सच्चे मित्र हैं। छह, पढ़ो और खेलो। एक दृष्टि में वाक्य में दो शब्दों, पदबंधों, वाक्यांशों या वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द समुच्चय बोधक कहलाते हैं। समुच्चय बोधक शब्दों को योजक भी कहते हैं। विस्मयादि बोधक। इन चित्रों को देखिए और नीचे लिखे वाक्यों को पढ़िए।
वाह, गीत सुनकर मज़ा आ गया। हाय, शेफाली फेल हो गई। छी, तुम्हारे कपड़े कितने गंदे हैं।
शाबाश, तुमने खूब रन बनाए। अरे, शमिता प्रथम आई। आहा, अब आएगा मज़ा। वाह, हाय, छी, शाबाश, अरे, आहा, ये शब्द मन के अलग-अलग भावों को प्रकट करते हैं। वाह, प्रसन्नता के भाव को प्रकट करता है। हाय, पीड़ा के भाव को प्रकट करता है। छी, घृणा के भाव को प्रकट करता है। शाबाश, प्रशंसा के भाव को प्रकट करता है। अरे, आश्चर्य के भाव को प्रकट करता है। आहा, आनंद के भाव को प्रकट करता है। इसी प्रकार मन में अनेक भाव उत्पन्न होते हैं, उन्हें शब्दों के माध्यम से प्रकट किया जाता है। ऐसे समस्त भाव विस्मयादि बोधक कहलाते हैं। ऐसे शब्दों के बाद विस्मयादि बोधक चिन्ह लगाया जाता है।
जो शब्द विस्मय या आश्चर्य, शोक, घृणा, प्रशंसा, प्रसन्नता, भय, हर्ष आदि भावों को प्रकट करते हैं, उन्हें विस्मयादि बोधक कहते हैं। विस्मयादि बोधक भाव और शब्द। चेतावनी बोधक। सावधान, खबरदार। विस्मय बोधक। क्या? अरे, हैं? ऐ? हर्ष बोधक। वाह, शाबाश, आहा। भय बोधक। हाय, बाप रे। घृणा बोधक। धिक्कार है, छी, धिक। आश्चर्य बोधक। ओह, अरे। एक दृष्टि में भय, हर्ष, शोक, आश्चर्य या विस्मय, दुख और घृणा प्रकट करने वाले शब्दों को विस्मयादि बोधक शब्द कहते हैं। विस्मयादि बोधक शब्दों के बाद विस्मयादि बोधक चिन्ह लगाया जाता है। विस्मयादि बोधक शब्द वाक्य में सबसे पहले आते हैं। पाठ ग्यारह। विराम चिन्ह पंक्चुएशन विराम का अर्थ होता है रुकना। वाक्य में जिन स्थानों पर रुकना होता है, वहाँ विराम चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, जिससे वाक्य का भाव स्पष्ट रूप से समझ में आ जाता है। बात को स्पष्ट करने के लिए लिखते समय जिन चिन्हों का प्रयोग विराम के रूप में किया जाता है, उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। प्रमुख विराम चिन्ह इस प्रकार हैं। एक, पूर्ण विराम चिन्ह। यह वाक्य की समाप्ति का सूचक होता है। हिंदी देवनागरी लिपि में इसे से चिन्हित किया जाता है। जैसे, वह विद्यालय गया, वह चिड़ियाघर जाएगी। दो, अल्प विराम चिन्ह, जहाँ मध्य में अथवा किसी कारण बहुत थोड़ा रुकना हो, वहाँ अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। जैसे, ठहरो, आगे मत बढ़ो। मोहन, सीता और रेखा खेलने गए। तीन, अर्ध विराम चिन्ह। किसी कथन या वाक्य में अल्प विराम की अपेक्षा थोड़ा अधिक रुकने के लिए अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे, सूरज निकला, धूप खिल उठी, पक्षी चहचहा उठे।
चार, प्रश्न सूचक चिन्ह। प्रश्नवाचक वाक्यों के अंत में प्रश्न भाव का संकेत देने के लिए प्रश्नवाचक चिन्ह लगाया जाता है। जैसे, क्या राम स्कूल गया? कौन आया है? पाँच, विस्मयादि बोधक चिन्ह। विस्मय या आश्चर्य को प्रकट करने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे, अरे, आप आ गए, वाह, जलेबी। छह, योजक चिन्ह। युग्म या जोड़े शब्दों को जोड़ने के लिए योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे सुख दुख, पाप पुण्य, माता पिता आदि। सात, निर्देशक चिन्ह। वाक्य में बात स्पष्ट करने या निर्देश देने के लिए निर्देशक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे मोहन ने अपने साथियों से कहा, मित्रों, हमें रविवार को पिकनिक पर जाने का कार्यक्रम बनाना चाहिए। आठ, कोष्टक चिन्ह। किसी शब्द अथवा कथन के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए कोष्टक का प्रयोग किया जाता है। जैसे, मैं व्यर्थ के विवाद या बहस में नहीं पड़ना चाहता हूँ। नौ, उद्धरण चिन्ह। किसी के कथन को ज्यों का त्यों लिखने के लिए उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे, सुभाष चंद्र बोस ने कहा था, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा। एक दृष्टि में लिखते समय वाक्य में रुकने के लिए प्रयुक्त चिन्ह विराम चिन्ह कहलाते हैं। पूर्ण विराम, अल्प विराम, अर्ध विराम, प्रश्न सूचक चिन्ह, विस्मयादि बोधक चिन्ह, योजक चिन्ह, निर्देशक चिन्ह, कोष्ठक, उद्धरण चिन्ह आदि प्रमुख विराम चिन्ह हैं। पाठ बारह। मुहावरे आइडियम्स। मुहावरे स्वयं में वाक्यांश होते हैं, जिनका शाब्दिक या सामान्य अर्थ न लगाकर एक विशेष अर्थ लगाया जाता है। उदाहरण के लिए, पापड़ बेलना एक मुहावरा है। पापड़ बेलने में बहुत परिश्रम करना पड़ता है, इसलिए इसका अर्थ है परिश्रम करना। मुहावरों के प्रयोग से भाषा रोचक हो जाती है। वे वाक्यांश जो सामान्य अर्थ न देकर विशेष अर्थ प्रकट करते हैं, मुहावरे कहलाते हैं। मुहावरा एक, अंग अंग ढीला होना, अर्थ बहुत थक जाना। वाक्य में प्रयोग।
रात दिन काम करते करते मेरा अंग अंग ढीला हो गया। दो, अंधे की लाठी होना, एकमात्र सहारा। इस बुढ़ापे में सौरभ ही मेरे लिए अंधे की लाठी है। तीन, आँखों का तारा होना, बहुत प्यारा होना। आशीष अपने माता-पिता की आँखों का तारा है। चार, उल्लू बनाना, मूर्ख बनाना। शिखा को उल्लू बनाना कठिन नहीं है। पाँच, कमर टूटना, बहुत बड़ी मुसीबत आना। सर्वेश की मृत्यु से उसके परिवार की कमर ही टूट गई। छह, काम तमाम करना, मार डालना। भारतीय सेना ने शत्रुओं का काम तमाम कर दिया। सात, गागर में सागर भरना, थोड़े में अधिक कहना। कबीर ने अपने दोहों में गागर में सागर भर दिया है। आठ, गले का हार होना, बहुत प्रिय होना। सपना आजकल मनोज के गले का हार बनी हुई है। नौ, घोड़े बेचकर सोना, बेफिक्र होकर सोना। दिन भर काम करने के बाद साहूकार ऐसे घोड़े बेचकर सोए कि चोर सारा धन चोरी कर चले गए। दस, दाल में काला होना, संदेह होना। अनुराधा और रेनू इतनी घुल मिलकर बातें कर रही हैं, मुझे तो दाल में काला लगता है। ग्यारह, नानी याद आना, मुसीबत में पड़ना। धूप में चलते हुए मुझे नानी याद आ गई। बारह, बाएँ हाथ का खेल होना, आसान काम। दौड़ में प्रथम आना सलोनी के बाएँ हाथ का खेल है।
तेरह, सिर पर चढ़ाना, बढ़ावा देना।
पंकज की माताजी ने उसे सिर पर चढ़ा रखा है। चौदह, दांत काटी रोटी होना, गहरी मित्रता। विशाल और गौरव में दांत काटी रोटी है। पंद्रह, नाक कटना, इज्जत जाना। पुत्र के फेल होने से पिता की नाक कट गई। सोलह, माथा ठनकना, शक होना। नौकर को बार बार बाहर जाते देखकर संजय का माथा ठनक गया। सत्रह, मुँह में पानी आना, जी ललचाना। मिठाई देखते ही राघव के मुँह में पानी आ गया। अठारह, मुँह छिपाना।
लज्जित होना। कम अंक आने पर शिखा मुँह छिपाए बैठी है। उन्नीस। बात का धनी होना। वायदे का पक्का। सपना बात की धनी है। बीस। सिर फिर जाना। पागल होना। निशा अफसर क्या बनी है? उसका सिर फिर गया है। इक्कीस। कमर कसना। पूरी तरह तैयार होना। जतिन अब तुम परीक्षा के लिए कमर कस लो। बाईस। कान भरना। चुगली करना। यह लड़की शिक्षक के कान भरती रहती है। तेईस। रंग में भंग डालना। काम बिगाड़ना। कार्तिक स्वयं तो खेलता नहीं, दूसरों के रंग में भंग डाल देता है। चौबीस। आग में घी डालना। क्रोध को भड़काना। तुम्हारी चुगलखोरी ने आग में घी डालने का काम किया है। पच्चीस। कान काटना। बहुत होशियार होना। संजय आयु में भले ही छोटा है, पर बड़े बड़ों के कान काटता है। छब्बीस। गले मढ़ना। ज़बरदस्ती सौंपना।
तुम यह खराब कार मेरे गले क्यों मढ़ रहे हो?
सत्ताईस। लाल पीला होना। बहुत क्रोधित होना। अनुभव आजकल छोटी छोटी बातों पर लाल पीला हो जाता है। अट्ठाईस। रंग जमाना। प्रभावित करना। अर्चना ने मधुर गीत गाकर सभा में रंग जमा दिया। उनतीस। हथियार डाल देना। हार मान लेना। भारतीय सेना द्वारा चारों तरफ़ से घेर लिए जाने पर आतंकवादियों ने हथियार डाल दिए। तीस। नींद हराम करना, परेशान करना। नशीला पदार्थ खिलाकर यात्रियों को लूटने वाले गिरोह ने पुलिस की नींद हराम कर रखी है। एक दृष्टि में मुहावरे स्वयं में वाक्यांश होते हैं, जो सामान्य शाब्दिक अर्थ न देकर विशेष अर्थ देते हैं। मुहावरों के प्रयोग से भाषा प्रभावशाली तथा रोचक बन जाती है। पाठ तेरह, अशुद्धि शोधन करेक्शन ऑफ़ एरर्स भाषा का प्रयोग करते समय व्यावहारिक ज्ञान के अभाव में छात्र प्रायः कुछ अशुद्धियाँ कर जाते हैं। प्रारंभ में इसका कारण सही जानकारी का अभाव होता है, किंतु बाद में यह आदत बन जाती है। इसके लिए प्रयास यह होना चाहिए कि प्रारंभ से ही शुद्ध भाषा के प्रयोग पर ध्यान दिया जाए। अशुद्धियाँ दो तरह की होती हैं। एक, शब्दों की अशुद्धियाँ। दो, वाक्यों की अशुद्धियाँ।
एक, शब्दों की अशुद्धियाँ। शुद्ध वर्तनी के प्रयोग से किसी भी भाषा का सही ज्ञान होता है। मात्राओं का उचित प्रयोग करने से वर्तनी का शुद्ध प्रयोग करना आता है। नीचे दिए अशुद्ध शब्दों का शुद्ध रूप जानिए। अशुद्ध, आंख, शुद्ध, आंख, बीमार बीमार, निरोग निरोग, प्रणाम प्रणाम, गणित गणित, चिन्ह चिन्ह, शक्ति शक्ति, रामायण रामायण, चांद चांद, संसारिक सांसारिक, पत्नी पत्नी, कृतघ्न कृतघ्न, मैं मैं, दूंगा दूंगा, नारी नारी, प्रशंसा प्रशंसा, उन्नति उन्नति, सूर्य सूर्य, आधीन अधीन, बूढ़ा बूढ़ा, श्रीमती श्रीमती, अरमूद अमरूद, साप्ताहिक साप्ताहिक, तालाब तालाब, उंगली उंगली, रावण रावण, कैलाश कैलाश,
आशीर्वाद।
आशीर्वाद, पूज्य पूज्य, छात्र छात्र, हिंदू हिंदू, ऐतिहासिक ऐतिहासिक, व्यवहार व्यवहार, मुह मुह,
संन्यास।
संन्यास, ऊंचाई ऊंचाई, पुण्य पुण्य, मैं मैं, तुम तुम।
दो, वाक्यों की अशुद्धियाँ। वाक्यों को बोलने, लिखने में भी अशुद्धियाँ होती हैं। इनका ध्यान रखना चाहिए। हमें वाक्यों को शुद्ध रूप में ही बोलना और लिखना चाहिए। वाक्यों में प्रायः लिंग, वचन, कारक, पुरुष, सर्वनाम आदि के गलत प्रयोग से अशुद्धियाँ हो जाती हैं। नीचे दिए अशुद्ध वाक्यों का शुद्ध रूप जानिए। अशुद्ध वाक्य, अपना करो काम। शुद्ध वाक्य, अपना काम करो। वे सब लड़के आ गई, वे सब लड़के आ गए। मेरे को दूध पीना है, मुझे दूध पीना है। दो लड़के आता है, दो लड़के आते हैं। कोयल कूक रहा है, कोयल कूक रही है। लड़के पढ़ता है, लड़के पढ़ते हैं। मोहन गया स्कूल, मोहन स्कूल गया। उसके पिताजी आ गया, उसके पिताजी आ गए। राधा गाना गाता है, राधा गाना गाती है। वह घर जा रहे हैं, वह घर जा रहा है। मोहन खाना खाती है, मोहन खाना खाता है। कुत्ता भौंक रही है, कुत्ता भौंक रहा है। मैं जाते हैं, मैं जाता हूँ। खेलता है वह गेंद से, वह गेंद से खेलता है। अनीता ने गाया गाना, अनीता ने गाना गाया। वह छत पर से गिर गया, वह छत से गिर गया। पाठ चौदह। शब्द भंडार वोकैबुलरी। समानार्थी शब्द। समान अर्थ देने वाले शब्द समानार्थी शब्द कहलाते हैं, जैसे मत्स्य, मछली, झश, मीन, पुष्प, प्रसून, फूल, सुमन। इन सभी शब्दों के अर्थ समान हैं, अतः ये समानार्थी शब्द हैं। इन्हें पर्यायवाची शब्द भी कहते हैं। नीचे कुछ समानार्थी शब्दों की सूची दी जा रही है। शब्द एक, कमल। समानार्थी जलज, नीरज, सरोज।
दो, आँख, नेत्र, नयन, लोचन। तीन, अश्व, घोड़ा, घोटक, तुरंग। चार, अग्नि, आग, पावक, अनल। पाँच, आकाश, नभ, गगन, आसमान। छह, गंगा, भागीरथी, जाह्नवी, देवनदी। सात, गणेश, लंबोदर, गजानन, गणपति। आठ, जल, पानी, नीर, सलिल। नौ, चंद्र, चाँद, शशि, राकेश। दस, पक्षी, खग, विहग, पखेरु। ग्यारह, पर्वत, भूधर, अचल, गिरी। बारह, वायु, हवा, पवन, समीर। तेरह, महादेव, शिव, शंकर, शंभु। चौदह, बाण, तीर, शर, शायक। पंद्रह, वृक्ष, पेड़, तरु, विटप। सोलह, राजा, नृप, भूप, नरेश। सत्रह, सिंह, केसरी, वनराज, शेर। अठारह, स्त्री, नारी, महिला, रमणी। उन्नीस, समुद्र, सागर, जलधि, सिंधु। बीस, सरस्वती, भारती, शारदा, वीणापाणि। इक्कीस, सर्प, भुजंग, विषधर, सांप। बाईस, सोना, स्वर्ण, कंचन, कनक। तेईस, सूर्य, रवि, दिनकर, आदित्य। चौबीस, दिन, वासर, वार, दिवस। विलोम शब्द। विलोम का अर्थ होता है उल्टा, अर्थात विपरीत। इस प्रकार विलोम शब्द वे शब्द होते हैं जो एक दूसरे का विपरीत या उल्टा अर्थ देते हैं। जो शब्द एक दूसरे का विपरीत अर्थ देते हैं, विलोम शब्द कहलाते हैं।
नीचे कुछ विलोम शब्दों की सूची दी जा रही है। इन्हें पढ़िए। शब्द एक, आस्तिक, विलोम, नास्तिक। दो, आदि, अंत। तीन, अस्त, उदय। चार, अनुराग, विराग। पाँच, उपकार, अपकार। छह, उत्थान, पतन। सात, उत्तीर्ण, अनुत्तीर्ण। आठ, आलसी, परिश्रमी। नौ, एकता, अनेकता। दस, कायर, वीर। ग्यारह, कृतज्ञ, कृतघ्न। बारह, क्रय, विक्रय। तेरह, क्रोध, क्षमा। चौदह, कटु, मधुर। पंद्रह, गुण, दोष। सोलह, आय, व्यय। सत्रह, छूत, अछूत। अठारह, छांव, धूप। उन्नीस, जय, पराजय। बीस, जन्म, मृत्यु। इक्कीस, ध्वंस, निर्माण। बाईस, दूषित, स्वच्छ। तेईस, निरक्षर, साक्षर। चौबीस, नूतन, पुरातन। पच्चीस, पाप, पुण्य। छब्बीस, पंडित, मूर्ख। सत्ताईस, प्रशंसा, निंदा। अट्ठाईस, पुरस्कार, दंड। उनतीस, बाढ़, सूखा। तीस, उतार, चढ़ाव। इकतीस, सुगंध, दुर्गंध। बत्तीस, स्वामी, सेवक। तैतीस, सुकर्म, कुकर्म। चौंतीस, सुमति, कुमति। पैंतीस, शत्रु, मित्र। छत्तीस, हिंसा, अहिंसा। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। अपनी बात कम से कम शब्दों में कहना एक कला है। इसमें अभ्यास से महारत हासिल किया जाता है। इसके लिए ज़रूरी है कि हमें लंबे लंबे वाक्यांशों या अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग आता हो। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द के प्रयोग से हमारी भाषा अधिक स्पष्ट और प्रभावशाली बन जाती है। आइए ऐसे ही कुछ शब्दों को जानते हैं।
अनेक शब्द। एक, जो कला जानता है। एक शब्द, कलाकार। दो, जो स्त्री कविता रचती है। कवयित्री। तीन, रात में घूमने वाला। निशाचर। चार, जिसे भय नहीं है। निर्भय। पाँच, जो किए गए उपकार को मानता है। कृतज्ञ। छह, जो किए गए उपकारों को नहीं मानता है। कृतघ्न। सात, कभी नहीं मरने वाला। अमर। आठ, देखने योग्य। दर्शनीय। नौ, पूजने योग्य। पूज्य या पूजनीय। दस, यात्रा करने वाला। यात्री। ग्यारह, जो बहुत बोलता है। वाचाल। बारह, जो देखा नहीं जा सकता। अदृश्य। तेरह, जो नहीं हो सकता। असंभव। चौदह, सुख देने वाला। सुखद। पंद्रह, कम बोलने वाला। मितभाषी। सोलह, जिसे किसी का डर न हो। निडर। सत्रह, जहाँ जाना कठिन हो। दुर्गम। एक, बुद्धिमान कौआ। नदी के किनारे एक बरगद का पेड़ था। उस पेड़ पर पक्षियों ने अपने घोंसले बना रखे थे। उसी पेड़ की जड़ में एक बहुत बड़ा सांप भी रहता था। पक्षी जब भी अंडे देते, सांप मौका पाकर उन अंडों को चट कर जाता। इस कारण पक्षी बहुत दुखी थे। इस बार जब अंडे देने का समय आया तो पक्षियों ने अपना स्थान बदलने का निश्चय किया। उनका यह निश्चय सुनकर बुद्धिमान कौआ बोला, तुम सब मत घबराओ, इस बार मैं सांप को अंडे नहीं खाने दूँगा। लेकिन कौए भाई, इतने ताकतवर सांप को आप कैसे मारेंगे? एक पक्षी ने पूछा। तुम इस बात की फ़िक्र मत करो, बुद्धि की ताकत सबसे बड़ी होती है। कौए ने जवाब दिया। अब सभी को कौए की बात पर विश्वास हो गया। एक दिन उस राज्य का राजकुमार शिकार करते हुए अपने सैनिकों के साथ उस नदी की ओर आया। अपनी थकान मिटाने के लिए उसने नदी में स्नान करने का निश्चय किया। उसने कपड़े व सोने का हार उतारकर पेड़ से कुछ दूरी पर रख दिए। फिर वह स्नान करने के लिए नदी के किनारे चला गया।
उसके सैनिक भी थोड़ी दूर पर आराम करने लगे। तभी कौआ बरगद के पेड़ से नीचे उतरा। उसने सोने का हार उठाया और सांप के बिल में डाल दिया। राजकुमार स्नान करके नदी से निकला। बदन पोंछकर उसने कपड़े पहने। वह अपना सोने का हार ढूँढने लगा। तभी सैनिकों की दृष्टि बिल में पड़े सोने के हार पर पड़ी। एक सैनिक ने उस हार को उठाने के लिए जैसे ही बिल में हाथ डाला तो सांप की फुफकार सुनाई दी। तभी उसके सभी साथी बिल के आसपास आ गए। सबने मिलकर उस सांप को बिल के बाहर निकालकर मार दिया और हार उठाकर राजकुमार को दे दिया। इस तरह कौए ने अपने बुद्धि बल से सभी पक्षियों को सांप से छुटकारा दिला दिया। सभी पक्षी बहुत प्रसन्न हुए। अब वे निश्चिंत होकर उस पेड़ पर रहने लगे। शिक्षा। बुद्धि बल से हर समस्या का समाधान किया जा सकता है। दो, मुर्गा और लोमड़ी। एक शहर में एक मुर्गा रहता था। वह रोज सुबह कुकड़ू कू कुकड़ू कू करता हुआ लोगों को सुबह होने का संकेत देता था। शहर में वह अपने पिता और दादा के साथ घर में रहता था। एक दिन मुर्गा उड़कर पेड़ की डाल पर बैठ गया। तभी एक चालाक लोमड़ी झाड़ी से निकलकर उसके पास आई और प्यार भरे शब्दों में बोली, मैं तुम्हारे जैसे प्राणी को पसंद करती हूँ। तुम्हारी आवाज़ कितनी मीठी है। आँखें कितनी सुंदर और चमकीली हैं। मैं तुम्हारे पिता और दादा दोनों को जानती हूँ, लेकिन तुम्हारी आवाज़ उन दोनों से अधिक मधुर है। मुर्गे को मधुर आवाज़ के बारे में कुछ भी ज्ञान नहीं था। लोमड़ी की प्रशंसा से उसका सीना गर्व से फूल गया और वह पेड़ से उतरकर लोमड़ी के पास आ बैठा। लोमड़ी ने उसे फुसलाते हुए कहा, मैं तुम्हारा मीठा गाना सुनना चाहती हूँ, तो क्या तुम मेरे लिए नहीं गाओगे? यह सुनकर मुर्गा फूला नहीं समाया और आँखें बंद करके ज़ोर से कुकड़ू कू कुकड़ू कू की आवाज़ निकालने लगा। मौका पाते ही चालाक लोमड़ी ने मुर्गे को दबोच लिया। लेकिन जब उसने शहर के लोगों को अपनी ओर आते देखा तो वह ठहर गई। मुर्गा समझदार था। उसने कुछ देर सोचा और फिर लोमड़ी से कहा, जानती हो शहर के लोग क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं कि तुम उनका मुर्गा ले जा रही हो, जबकि मैं तुम्हारा हूँ। यह सुनकर लोमड़ी खुश होकर मुर्गे की बातों में आ गई और चिल्लाने लगी, ये मेरा मुर्गा है लोगों, ये मेरा मुर्गा है लोगों। लोमड़ी का मुँह खुलते ही मुर्गा उसकी पकड़ से छूट गया और उड़कर पेड़ की टहनी पर बैठ गया। इस तरह समझदारी दिखाकर मुर्गे ने लोमड़ी से अपनी जान बचा ली। शिक्षा, मुसीबत के समय हमें समझदारी से काम लेना चाहिए। तीन, शेख चिल्ली और चोर। शेख चिल्ली दिन भर चारपाई पर लेटे लेटे थक गया तो रात को काम की तलाश में निकला। रास्ते में उसे दो चोर मिले। शेख चिल्ली ने पूछा, कहाँ जा रहे हो? चोरों ने कहा, काम पर। शेख चिल्ली भी उनके साथ चल पड़ा। चोरों ने सोचा कि चोरी का सामान उठाने में इसकी सहायता ले लेंगे। चोर एक ग्वाले के घर में घुसे। वे सामान इकट्ठा करने लगे। शेख चिल्ली को भूख लगी। उसने देखा चूल्हे पर दूध रखा था। दूध में चावल और चीनी डालकर वह खीर बनाने लगा। बगल में चारपाई पर घर की मालकिन सोई थी। नींद में उसकी बाह नीचे लुढ़क गई। उसका हाथ शेख चिल्ली की ओर चला गया। शेख चिल्ली ने सोचा, बुढ़िया बहुत लालची है, खीर बनी नहीं है और यह पहले ही मांगने लगी है। उसने कहा, थोड़ा इंतज़ार कर, अभी खीर नहीं बनी। बुढ़िया ने हाथ नहीं हटाया। शेख चिल्ली को गुस्सा आ गया। उसने कड़छी में गरम गरम खीर भरी और बुढ़िया के हाथ पर डाल दी। बुढ़िया का हाथ जल गया। वह चीखने चिल्लाने लगी। चोर चारपाई के नीचे छिप गए और शेख चिल्ली छलांग लगाकर छत के नीचे बने स्थान में छिप गया। बुढ़िया की आवाज़ सुनकर उसका बेटा दौड़ता हुआ आया। उसने अपनी माँ का जला हुआ हाथ देखकर पूछा, तुम्हारा हाथ कैसे जल गया? बुढ़िया ने कहा, पता नहीं बेटा, ऊपर वाला ही जाने। शेख चिल्ली को बहुत गुस्सा आया। वह ज़ोर से चिल्लाया, मैंने तुम्हें खीर दी और तुम मुझे ही फंसा रही हो। जो दोनों चारपाई के नीचे घुसे हैं, वे क्या तुम्हारे रिश्तेदार हैं? शेख चिल्ली की बात सुनकर चोर निकलकर भाग खड़े हुए। शेख चिल्ली भी उनके पीछे पीछे भागा और घर पहुंचकर ही दम लिया। शेख चिल्ली ने कसम खाई कि अब वह कोई काम नहीं करेगा। ऐसा काम करने से क्या लाभ जिसमें जान जाने का भय रहता है? शिक्षा, मूर्खों से बचना चाहिए। चार, एकता में बल। एक बूढ़े किसान के चार बेटे थे, जो हमेशा आपस में झगड़ते रहते थे। किसान उन्हें बहुत समझाता, पर उसके बेटों पर उसका कोई असर न होता। एक दिन किसान बीमार पड़ गया और उसे लगा कि उसका अंतिम समय आ गया। उसने अपने चारों बेटों को बुलवाया। किसान ने अपने बेटों से कहा, यहाँ लकड़ियों का एक गट्ठर रखा है। उसमें चार लकड़ियाँ बंधी हैं। उसे उठा लो। चारों बेटों ने आश्चर्य से लकड़ियों के उस गट्ठर को उठा लिया। किसान ने कहा, अब इसे बारी बारी से तोड़ो। एक एक करके चारों बेटों ने लकड़ियों के गट्ठर को तोड़ने की कोशिश की, पर उसे कोई तोड़ ना सका। अब किसान ने उन्हें एक एक लकड़ी पकड़ाई और कहा, इसे तोड़ो। चारों बेटों ने बड़ी आसानी से अपनी अपनी लकड़ी तोड़ दी। ऐसा करते हुए किसान के बेटे कुछ समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर पिताजी यह सब क्यों कर रहे हैं। किसान ने उन्हें हैरान होते देखा तो मुस्कुरा कर बोला, बेटा, तुम लोगों ने देखा, जब लकड़ियाँ एक साथ बंधी थीं, तब उन्हें कोई तोड़ नहीं पाया। लेकिन जैसे ही उन्हें अलग किया तो तोड़ने में आसानी हो गई। एक एक लकड़ी कितनी आसानी से टूट गई। इसी तरह यदि तुम मिलजुल कर रहोगे तो तुम लोगों को भी कोई हरा नहीं सकेगा। परंतु यदि आपस में लड़ते झगड़ते रहोगे तो कोई भी तुम लोगों को नष्ट कर सकता है। अतः तुम लोगों को एक साथ मिलकर रहना चाहिए, क्योंकि एकता में बल होता है। शिक्षा, एकता में बड़ी शक्ति होती है। पाँच।
रॉबिन्सन क्रूसो।
इंग्लैंड के उत्तरी भाग में एक प्रसिद्ध नगर है, यार्क। वहाँ एक धनी व्यापारी रहता था। उसके सबसे छोटे पुत्र का नाम क्रूसो था।
रॉबिन्सन।
वह बहुत साहसी था। उसे साहसपूर्ण यात्राओं में बहुत आनंद आता था। वह नाविक बनना चाहता था। एक बार उसके पिता के मित्र उनसे मिलने आए। वे एक जहाज़ के कप्तान थे। उन्होंने क्रूसो को बताया कि समुद्र की यात्रा से बढ़कर कोई आनंद नहीं है। क्रूसो के मन में भी समुद्री यात्रा की इच्छा उत्पन्न हो गई। कप्तान ने बताया कि अगले शनिवार को उनका जहाज़ दक्षिण अमेरिका जाने वाला है। क्रूसो शनिवार को जहाज़ पर पहुँच गया। कप्तान ने समझा कि क्रूसो पिता की अनुमति लेकर आया होगा, अतः उसे साथ ले लिया। क्रूसो ने उस जहाज़ पर अमेरिका तथा अन्य देशों की यात्रा की। क्रूसो ने काले, नंगे तथा नरभक्षी व्यक्ति भी देखे। जब जहाज़ अफ्रीका की ओर जा रहा था, तभी मार्ग में भयंकर तूफ़ान आया। जहाज़ चट्टान से टकराकर टूट गया। बचने के लिए क्रूसो जिस जीवन रक्षक नाव पर सवार हुआ, वह नाव भी उलट गई। क्रूसो को तैरना आता था। वह लहरों से टकराता हुआ तट पर जा पहुँचा। वह अकेला रह गया था। क्रूसो एक पेड़ पर चढ़ गया। वह तीन सितंबर सोलह को उस अनजान द्वीप में पहुँचा था। तिथि भूल न जाए, इसलिए उसने लकड़ी के तख्ते पर चिन्ह लगाने शुरू कर दिए। अब क्रूसो को भविष्य की चिंता हुई। उसने खेती के लिए भूमि तैयार की तथा उसमें जहाज़ से उठाया हुआ गेहूँ बो दिया। कुछ ही महीनों में फ़सल तैयार हो गई। इस प्रकार कई वर्ष बीत गए। वह जंगली बकरियों की खाल के कपड़े पहनने लगा। एक दिन उसने कुछ लोगों को मार पीट करते देखा। एक जंगली युवक रक्षा के लिए क्रूसो के पैरों में आ गिरा। क्रूसो को उसकी बोली सुनकर बड़ी प्रसन्नता हुई। क्रूसो ने उसका नाम फ्राइडे रखा, क्योंकि उस दिन शुक्रवार ही था। एक दिन क्रूसो को एक जहाज़ आता हुआ दिखाई दिया। नाविकों और कप्तान में लड़ाई हो गई। क्रूसो और फ्राइडे ने मिलकर कप्तान को बचाया। कप्तान उसे इंग्लैंड ले गया। छह माह की यात्रा के बाद जब क्रूसो अपने देश की पवित्र भूमि पर पहुँचा तो उसके हर्ष की कोई सीमा न रही। फ्राइडे के साथ उसने अपना शेष जीवन आनंद पूर्वक बिताया।
शिक्षा, मनुष्य साहस, बुद्धि तथा परिश्रम के बल पर किसी भी काम में सफल हो सकता है। छह, श्रवण कुमार। बहुत समय पहले की बात है। श्रवण कुमार नाम का युवक था। उसके माता-पिता बूढ़े और नेत्रहीन थे, अतः वही उनकी देखभाल करता था। वह उनके लिए खाना बनाता, उनके कपड़े धोता और रात को उनके पांव दबाता था। वह माता-पिता की मन से सेवा करता था। एक बार कुछ तीर्थयात्री श्रवण कुमार की कुटिया के पास से गुजरे। उसके माता-पिता ने उन तीर्थ यात्रियों के मुख से प्रभु भजन कीर्तन के स्वर सुने तो उनका मन दुख से भर गया। उसके पिता ने आह भरते हुए कहा, हमें तीर्थ यात्रा पर जाने का सुअवसर कभी नहीं मिल सकता। यह सुनकर उसकी माता ने कहा, हम बूढ़े और नेत्रहीन अवश्य हैं, किंतु तीर्थ यात्रा की इच्छा तो हमारी भी होती है। उसने माता-पिता की यह बातचीत सुन ली। उसने तय किया कि वह अपने माता-पिता को तीर्थ यात्रा पर अवश्य ले जाएगा। यह सुनकर वह एक बढ़ई के पास गया और माता-पिता के लिए लकड़ी की एक बहंगी बनाने के लिए कहा। बहंगी तैयार होने पर वह घर ले आया और माता-पिता से बोला, मैं आपको तीर्थ यात्रा पर ले चलूँगा। माता-पिता को बहंगी पर बिठाकर श्रवण कुमार उन्हें पवित्र तीर्थ स्थलों पर ले गया। एक आज्ञाकारी और सुयोग्य पुत्र के समान उसने अपने कर्तव्यों को निभाया। शिक्षा माता-पिता की सेवा करना हमारा परम धर्म है। सात, माँ की ममता। उज्जैन नगरी में राजा विक्रमादित्य शासन करते थे। वे बड़े न्यायप्रिय, प्रजावत्सल और दयालु राजा थे। बड़ी से बड़ी समस्याओं को वे आसानी से हल कर लेते थे। उनके फैसले हमेशा सही होते थे, इसलिए वे बहुत प्रसिद्ध थे। एक बार उनके दरबार में दो औरतें लाई गईं। सिपाही ने बताया कि इनमें से एक के पास यह छोटा बच्चा मिला है, परंतु दोनों औरतें इसे अपना बच्चा बताती हैं। राजा ने एक औरत से पूछा, तुम्हें यह बच्चा कहाँ मिला? उसने कहा, मिला नहीं महाराज, यह बच्चा मेरा ही है। मैं एक लकड़हारिन हूँ। मैं बच्चे को सुलाकर लकड़ी काट रही थी, तभी यह घसियारिन आई और मेरे बच्चे को ले जाने लगी। मैं इसे छीन रही थी, तभी आपके सिपाही आ गए।
राजा ने दूसरी से पूछा,
तुम्हें यह बच्चा कहाँ मिला?
उसने कहा, भगवान का दिया है महाराज, यह तो मेरा ही बच्चा है। मैंने इसे दूध पिलाकर धूप में सुलाया था। मैं घास काटने लगी तो यह लकड़हारिन इसे ले भागी। मैंने शोर मचाया तो आपके सिपाही आ गए। राजा ने कहा,
मंत्री, इस बच्चे को ले जाओ और इसके दो टुकड़े करके दोनों में बांट दो।
यह फैसला सुनकर सभी चकित रह गए कि आज राजा को क्या हो गया है। राजा तो इतने निर्दयी नहीं थे। फैसला सुनकर घसियारिन तो चुपचाप खड़ी रही, परंतु लकड़हारिन फफक फफक कर रोने लगी। वह राजा से बोली,
महाराज, ऐसा मत कीजिए, मेरे लाल को मत मारिए। बच्चे को मारने से तो यही अच्छा है कि उसे आप इस खसियारिन को ही दे दीजिए। मेरी जान ले लीजिए, पर मेरे बच्चे को छोड़ दीजिए।
राजा ने कहा,
यही लकड़हारिन इस बच्चे की माँ है। कोई भी माँ अपने बच्चे का बुरा नहीं सोच सकती। बच्चा इसे दे दो और घसियारिन को कैद खाने में डाल दो।
शिक्षा, माँ की ममता अतुलनीय होती है। आठ, अनोखा न्याय। महाराजा रणजीत सिंह पंजाब के राजा थे। उनकी वीरता और बहादुरी के कारण वहाँ के लोग उन्हें पंजाब केसरी के नाम से पुकारते थे। राजा होकर भी बड़े दयालु थे। एक बार महाराजा रणजीत सिंह अपने सैनिकों के साथ एक गाँव से गुजरे। एकाएक सामने से एक पत्थर आकर उनके सिर पर लगा। यह देखकर सैनिक फ़ौरन रुक गए और पत्थर मारने वाले की खोज में जुट गए। सैनिक ने एक बुढ़िया को देखा, जो अपराधन की तरह सहमी हुई खड़ी थी। वे उस बुढ़िया को महाराज के पास ले गए और बोले,
महाराज, इसी ने आपको पत्थर मारा है।
भय से थर थर कांपती हुई बुढ़िया बोली,
महाराज, मैं बेकसूर हूँ। मेरे बच्चे घर में दो दिन से भूखे पड़े हैं। घर में अनाज का एक दाना भी नहीं है। पेड़ पर लदे फल देखकर मैं उन्हें पत्थर फेंक कर तोड़ने की कोशिश कर रही थी। मेरी बदकिस्मती से एक पत्थर आपको जा लगा। मुझे माफ़ कर दीजिए महाराज।
यह कहकर वह उनके पैरों में गिर पड़ी। महाराजा रणजीत सिंह उस बुढ़िया को अपने हाथों से उठाते हुए सेनापति से बोले,
इसे कुछ अशर्फियाँ देकर छोड़ दो।
सेनापति ने अचंभित होकर पूछा,
यह कैसा न्याय है महाराज? सजा के स्थान पर इनाम?
महाराजा रणजीत सिंह ने हंसकर उत्तर दिया,
पत्थर लगने पर बेजान पेड़ भी मीठा फल देता है। फिर भी मैं तो धड़कता हुआ दिल रखने वाला राजा हूँ। मैं इसे खाली हाथ कैसे जाने दूँ?
यह था पंजाब केसरी महाराज रणजीत सिंह का अनोखा न्याय। शिक्षा, कष्ट सहकर परोपकार करने वाला महान होता है।